हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करने जा रहे हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की। ये जो टॉपिक है ये बहुत ही आपका जो एक अच्छा टॉपिक है और यहाँ से आपके एक या दो क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में देखने को मिल जाते हैं। ये आपकी डे टू डे लाइफ से रिलेट करता है। हम अपनी डेली लाइफ में बहुत सी चीज़ें ऐसी देखती है जो ग्रो हो रही होती है ना, जिसकी डेवलपमेंट हो रही होती है, तो ये टॉपिक भी हमारा उसी से रिगार्डिंग है। बट जब हम चाइल्ड साइकोलॉजी की बात करते हैं या education psycholgy की बात करते हैं तो हमारे जितने भी एक्सप्लेनेशन रहता है वहाँ पर हम उसे बच्चों से ही लिंक करते हैं मोस्टली। तो यहाँ पर भी हम उसी से रिलेटेड बात करेंगे। तो आपके लिए जो ये सीरीज़ बनाई जा रही है ये है आपकी tgt commissions के लिए, ठीक है। आपका पीजीटी का एग्ज़ाम जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। अब आपकी टीजीटी के जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं या उसकी जितनी भी आपकी जो नोटिफिकेशन जब निकलेगी वो तब निकलेगी, बट तब तक हमने क्या करना है, जो अपना सिलेबस है उसको हमने कंप्लीट कर देना है। यहाँ पर हम डिस्कशन करते हैं और साथ ही साथ में पीवाईक्यू सीरीज़ हम तब बनाते हैं जब हमारा जो एक टॉपिक है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो इससे रिलेटेड जितने भी आपके पीवाईक्यू बनेंगे वो भी आपके लिए जल्द ही प्रोवाइड करवा दूंगी। शायद कल ही आपके लिए ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के तो जो पीवाईक्यू क्वेश्चन आपके बनते हैं वो मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा जो टॉपिक है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। जब भी हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं तो ये दो जो वर्ड है ये एक दूसरे के सिनोनिम टर्म्स हैं। इन दोनों में ही क्या होते हैं, कुछ एक चेंजेस होते हैं, उनको हम कई बार मेज़र कर पाते हैं, कई बार हम उन चीज़ों को मेज़र नहीं कर पाते हैं। और इसको हम एक तरह से क्या कहते हैं कि एक permanent qualitative change in an individual. जब भी किसी एक व्यक्ति में परमानेंट चेंज आता है, क्वालिटी वाइज भी हम कह सकते हैं। क्वालिटी क्या होगी जिसको हम मेज़र नहीं कर सकते, जैसे कि हमारी पर्सनैलिटी जो हो गई कि हम कैसे बात कर रहे हैं, हम, हम कैसे जो है सोसाइटी में बिहेव करते हैं, इमोशनली हम कितने स्ट्रांग हैं, तो ये सारी चीज़ें हमारी किसके अंदर आ जाती है, ये हमारी आ जाती है सारी की सारी जो है डेवलपमेंट के अंदर। तो मोस्टली जो छोटा बच्चा होता है तो वो क्या करता है, सबसे पहले तो वो क्या करता है, चीज़ों को सीखता है करना खुद से। पहले वो जब छोटा होता है उस टाइम पे उसे कुछ भी करना नहीं आता है, वो अपने फादर या अपनी मदर पर ही डिपेंड रहता है। जैसे कि उसको जो फीड करवाना होता है वो भी उसकी मदर करती है या फादर करवाते हैं, खाना खिलाना हो गया। फिर उसकी जो पर्सनल हाइजीनिक है उसका ख्याल उसके बड़े ही रखते हैं। पर धीरे धीरे जैसे वह चार पाँच साल का होना स्टार्ट हो जाता है वैसे ही वह वो अपना काम जो है वो खुद करना स्टार्ट कर देता है। तो उसी को क्या कहते हैं, ऑटोनोमी कहते हैं। तो बच्चे यहाँ पर डिपेंडेंसी से ऑटोनोमी की तरफ जब जाते हैं तो उसी कंसेप्ट को हम क्या कहते हैं, डेवलपमेंट कहते हैं। तो ये एक तरह का प्रोग्रेसिव चेंज होता है। प्रोग्रेसिव हम इसे क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे बच्चा जो है वो कुछ सीख रहा है, खुद से करने की ट्राई कर रहा है। तो ये क्या हो गया आपका, ये कंसेप्ट आ जाता है आपका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के अंदर।
तो सबसे पहले अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें, these two term are used in interchangeably and taken a synonym term both related to the measurement of change occurred in an individual after conception in the womb of the mother. तो जो बच्चों के अंदर चेंजेस आते हैं उनको हम मेज़र कर पाते हैं। वो चेंजेस कब से आते हैं किसी भी इंडिविजुअल के अंदर, जैसे कि पहले वो क्या होता है, गर्भाधान यानी कि कंसेप्शन में होता है, यानी कि मदर के वूम में होता है, और उसके बाद जो बच्चा है वो धीरे धीरे बड़ा होता है। तो उसमें क्या आ रहे हैं, चेंजेस आ रहे हैं। वो क्या हो रहा है, वो डायनामिकली चेंज हो रहा है, क्वालिटेटिव चेंज आ रहे हैं, प्रोग्रेसिव चेंज उसके अंदर आ रहे हैं। तो उसी को ही हम क्या कहते हैं, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कहते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा कि मैं आपसे क्या कहना चाह रही हूँ। फिर अगर हम बात करें इसके डायमेंशन की कि डायमेंशन क्या क्या होते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के, या टाइप्स की भी अगर हम बात करें तो मोस्टली इसके अंदर हमारे आ जाते हैं, जैसे कि हमारे फिजिकल आ गए, फिजिकल को हम साइकोमोटर भी कहते हैं। फिर है आपका मेंटल, मेंटल को हम कॉग्निटिव एंड लैंग्वेजेस से रिलेटेड भी इसके अंदर चीज़ें रख सकते हैं। फिर है सोशल, इमोशनल एंड मॉरल। तो इसके अंदर क्या आते हैं, सोसाइटी के अंदर जितने भी हमारे इमोशंस होते हैं, हमारी मॉरल्स वैल्यू होती है, ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर रखते हैं। अगर हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट या लैंग्वेज या थिंकिंग रीजनिंग की बात करें या मेंटल की बात करें तो यहाँ पर बच्चों का जो है वो दिमाग विकसित होता है। अगर फिजिकल की बात करें तो बच्चों के अंदर जो, जैसे कि बच्चे पहले क्रॉल करेंगे, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे धीरे धीरे चलना, फिर उसके बाद वो दौड़ना स्टार्ट करेंगे, ये सारी चीज़ें। या जैसे बच्चे साइकोमोटर में gross and fine motor skill को सीखते हैं। ग्रॉस क्या हो गया, पहले बड़ी चीज़ों को सीखते हैं, जैसे जंप करना हो गया है ना, बहुत पूरे हाथ से जो काम करना है वो सीखते हैं। फिर धीरे धीरे फाइन मोटर सीखते हैं, जैसे कि उन्होंने राइट करना है, क्राफ्ट बनाना है कुछ, है ना, तो इस तरह से वो चीज़ों को सीखते हैं। तो ये क्या होगी आपकी यहाँ पर फिजिकल या psychomotor. And the social, emotional and moral, मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले बोला कि बच्चों को पहले पता नहीं होता है कि उसने एक सोसाइटी में कैसे रहना है, कैसे किससे बात करनी है, बट धीरे धीरे जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है वैसे वैसे वो अपनी सोसाइटी में रहना सीखता है, सबसे बात करना सीखता है कि किससे हमें किस तरह से बात करनी है। ठीक है, अब सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमारा एक डिफरेंस रहता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में, अब हम उसकी बात करेंगे। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में क्या डिफरेंस होता है, तो यहाँ पर ये क्वांटिटेटिव होना था, ठीक है। तो जो ग्रोथ होती है उसको हम क्वांटिटेटिव में मेज़र करते हैं, क्योंकि एक क्वांटिटेटिव एक एस्पेक्ट है। क्वांटिटी का मतलब होता है जहाँ पर हम फिजिकल साइंस में बात करते हैं, जैसे कि किसी के साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है, लेंथ इंक्रीज़ हो रही है, हाइट इंक्रीज़ हो रही है, वेट बढ़ रहा है, तो इस तरह के जो कंसेप्ट होते हैं वो सारे हमारे ग्रोथ के अंदर आते हैं। बट जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव हम दोनों चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें क्वांटिटेटिव, तो क्वांटिटेटिव का मतलब अभी ही थोड़ी देर पहले मैंने आपको सिखाया था कि क्या होता है, जहाँ पर हम हाइट या वेट इस तरह से जिसको मेज़र कर सकते हैं उस क्वांटिटी की बात करते हैं। फिर है
क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव का मतलब होता है एक तरह की क्वालिटी।
में, उसके फ़ंक्शंस के बारे में, वो कैसे काम कर रहा है, कैसे अपने काम को इम्प्रूव कर रहा है, कैसे अपनी जो उसके एक तरह से ओवरऑल जो उसके अंदर चेंजेस आ रहे हैं वो सारे किसके अंदर आ जाते हैं, डेवलपमेंट के। तो जो ग्रोथ है वो नैरो कंसेप्ट है। नैरो यानी कि इसका एक छोटा सा दायरा है या ये एक पार्ट है डेवलपमेंट का, क्योंकि यहाँ पर हम एक पर्टिकुलर दायरे के अंदर चीज़ों को जो है देखते हैं। जैसे कि किसी की हमने हाइट को ही मेज़र करना है या किसी के हमने वेट को ही मेज़र करना है, तो ये क्या है, एक तरह से पर्टिकुलर है, ठीक है, या नैरो कंसेप्ट है। ये वाइडर कंसेप्ट है। यहाँ पर हम उसके स्ट्रक्चर्स को भी देखते हैं, उसके मेंटल ग्रोथ को भी देखते हैं, फिजिकल ग्रोथ को भी देखते हैं, मैचुरेशन को भी देखते हैं। ये सारी चीज़ें हम कहाँ देखते हैं, डेवलपमेंट के अंदर देखते हैं। तो इसको हम एज अ होल देखते हैं, या ये वाइडर कंसेप्ट है। इट डज नॉट कंटिन्यू. तो ग्रोथ क्या है, ग्रोथ कंटिन्यू प्रोसेस नहीं है, क्योंकि एक टाइम के बाद रुक जाता है, ठीक है, एक टाइम के बाद जो है स्टॉप हो जाता है। जैसे कि कोई एक, अगर हम बात करें किसी की हाइट की, अगर हम बात करें यहाँ पर, तो वो क्या होगा कि एक टाइम तक ही वो बढ़ेगा, उसके बाद क्या हो जाएगी, उसकी जो वो ग्रोथ है वो स्टॉप हो जाएगी। पर कॉन्टीन्यूस प्रोसेस में के अंदर क्या आ जाता है, अगर किसी की हाइट है, चलो मान लो एक टाइम के बाद वो कांस्टेंट रह गई, ये किसी की हाइट है यहाँ पर, और एक टाइम के बाद क्या है, ये रुक गई यहाँ पर इसकी हाइट। बट इसका जो अदर चीज़ है, जैसे कि इसका रीजनिंग रीजनिंग हो गई है ना, कैसे रीज़न कर रहा है, कैसे वो बिहेव कर रहा है, है ना, कैसे उसकी पर्सनैलिटी डेवलप हो रही है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें तो उसकी कंटिन्यूस प्रोसेस है ना, चल रही है उसकी लाइफ में, जब तक उसकी डेथ नहीं हो जाती तब तक वो कुछ ना कुछ सीख रहा है। तो डेवलपमेंट क्या है, एक बड़ा कंसेप्ट है, कंटिन्यूस प्रोसेस है। अभी हमने बात की थी मेजरेबल, ग्रोथ मेजरेबल है, क्यों? क्योंकि हम हाइट माप सकते हैं कि ये पाँच फुट चार इंच का है, ये छः फुट दो इंच का है, इस तरह से। एंड जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट को हम कैसे मेज़र करेंगे कि ये कितनी इसकी पर्सनैलिटी अच्छी है, ये कितने अच्छे से बिहेव करता है, इसकी रीजनिंग कैपेसिटी कितनी है, है ना, इसका एटीट्यूड कितना है, इस तरह से हम इसको मेज़र नहीं कर पाते। यहाँ पर हम एज अ होल देखते हैं, यानी कि हम ओवरऑल देखते हैं कि ओवरऑल जो है कैसे बिहेव कर रहा है कोई, ठीक है, कैसे मतलब वो वर्क कर रहा है, कैसे अपने आप को मैनेज कर रहा है, कैसे उसके अंदर जो क्वालिटी है वो एनहांस हो रही है, ये सारी चीज़ें हमारी इसके अंदर आ जाती है। अब जो ग्रोथ है, ग्रोथ में और मे नॉट ब्रिंग डेवलपमेंट. अब जो ग्रोथ है वो या कभी कभी क्या करती है, डेवलपमेंट को ब्रिंग कर सकती है, ला सकती है या नहीं भी ला सकती है। अब देखो ग्रोथ क्या है, फॉर एग्जांपल कई कोई, कोई इंसान है वो बहुत मोटा हो रहा है, ठीक है, तो वो मोटा हो रहा है तो उस मोटे होने का कोई फ़ायदा नहीं है, वहाँ पर उसकी कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही है, वहाँ पर सिर्फ क्या है, ग्रोथ हो रही है उसकी, ठीक है। It is a possible without growth. अब देखो डेवलपमेंट क्या हो सकती है, विदाउट ग्रोथ के भी पॉसिबल हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर यही टर्म कही गई है। कैसे, जैसे कि हम यहाँ पर बात कर सकते हैं कोई भी सोशल इशू हो गए, इमोशनल इशू हो गए, इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट्स हो गए। जैसे कोई छोटे बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, कई बार वो इतनी मैच्योरिटी से बात करते हैं, इतने अच्छे से सिचुएशन को हैंडल करते हैं, इतने अच्छे से तर्क देते हैं, तो वो क्या है, वो डिपेंड कर रहा है ना कि उनकी ग्रोथ तो चलो फिजिकली वो बहुत छोटे हैं अभी, बट मेंटली वो फिर भी क्या कर रहे हैं, फंक्शनली अपने अंदर बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट दिखा रहे हैं या अपने बहुत अच्छे व्यूज़ रख रहे हैं, तो वो क्या हो गया कि जो उसकी डेवलपमेंट है वो डिपेंड नहीं कर रही है उसकी ग्रोथ पे, ठीक है।
या कईयों को किस, किसी तरह की दिक्कत हो गई है, किसी को कोई डिसेबिलिटीज़ है तो फिर भी वो क्या कर रहा है, फिर भी उसके अंदर कोई पर्टिकुलर स्किल है ना, उसकी जो पर्सनैलिटी है वो फिर भी अच्छे से बेहतर तरीके से निखर कर आ रही है, तो ये सारी क्या हो जाती है, आपकी डेवलपमेंट हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे stages of growth and development. अब स्टेजेस में सबसे पहले प्री नेटल या प्री बर्थ हमारा आता है, जिसके अंदर हम कंसेप्शन टू बर्थ की बात करते हैं, यानी कि जब बच्चा किसी मदर के पेट में है और उससे जो उसका बर्थ होना है उसके बीच का जो टाइम है उसको ही हम क्या कहते हैं, प्री बर्थ या प्री नेटल स्टेज हम कहते हैं, ठीक है। तो मोस्टली इसके अंदर हमारे चालीस वीक का टाइम रहता है, फोर्टी वीक, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, गर्भाधान से लेके जो बच्चे का जब तक उसका बर्थ नहीं हो जाता है तब तक का। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी बच्चे की डेवलपमेंट हो रही होती है ना मदर के पेट के अंदर। ऐसा तो है नहीं कि भाई वो जायगोट था वो जायगोट ही आगे तक रहेगा, तो वो क्या करेगा, जायगोट से वो एक फुल जो है इंडिविजुअल बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या हो रही है, उसकी डेवलपमेंट हो रही है, ग्रोथ हो रही है। फिर है स्टेज ऑफ इन्फेंसी। इन्फेंसी जो हमारी रहती है वो रहती है ज़ीरो से दो साल के लिए, ठीक है। ये मोस्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार। तो यहाँ पर बच्चे की सबसे ज़्यादा जो ग्रोथ है वो होती है उसके सेंस जो ऑर्गन है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर वो चीज़ों को सेंसेस के थ्रू सीखते हैं, बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर चीज़ों को सीखते हैं। यहाँ पर उनके अंदर इमिटेशन आ जाती है, यानी कि वो बैबलिंग करना सीखते हैं, वॉकिंग करना है ना, इस तरह की चीज़ें वो स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि ऑब्जेक्ट परमानेंसी, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बच्चों के अंदर आनी स्टार्ट हो जाती है। फिर है चाइल्डहुड स्टेज। चाइल्डहुड स्टेज जो हमारी रहती है वो रहती है हमारी दो से बारह साल तक, ठीक है। इसकी दो सब कैटेगरीज होती है, एक हो गया आपका अर्लियर चाइल्डहुड, एक हो गया आपका लेटर चाइल्डहुड, है ना। जो अर्लियर चाइल्डहुड है वो दो से छः साल आपका रहता है और जो लेटर चाइल्डहुड है वो आपका सात से लेके ग्यारह साल के लिए रहता है। तो जो अर्लियर चाइल्डहुड है यहाँ पर सबसे ज़्यादा लैंग्वेज सीखता है बच्चा, फा, फास्ट एकदम लैंग्वेज को सीखेगा, कैप्चर करेगा। इसको प्री स्कूलिंग एज कहते हैं, प्ले एज कहते हैं, साथ ही साथ में प्री गैंग एज कहते हैं ना। और सेल्फ सेंट्रिक यहाँ पर बच्चा सबसे ज़्यादा होता है, किस एज में, अर्ली एज में। और लैंग्वेज कहाँ सीखता है, अर्ली एज में। फिर है लेटर एज, तो ये एक तरह से अगर हम इसको बोले तो ये ट्रबलसम एज इसको हम कहते हैं। तो यहाँ पर बच्चा गैंग बनाना शुरू कर देता है, है ना, इसको स्कूल एज कहते हैं क्योंकि यहाँ पर मोस्टली बच्चों को स्कूल में डाला जाता है। यहाँ पर बच्चे जो है लड़ाई झगड़ा करना स्टार्ट कर देते हैं दूसरे बच्चों के से। और यहाँ पर ही जो बच्चों के हैं वो बेसिस ऑफ लाइफ सीखते हैं कि हम लाइफ के जितने भी उनके बेसिक चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें वो यहीं सीखते हैं। और जो उनके फ्रेंड्स वगैरह है वो भी यहाँ पर बनने स्टार्ट हो जाते हैं और जो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक उनके फ्रेंड्स उनके साथ रहते हैं। तो ये चाइल्डहुड स्टेज के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपने कहीं पर नोट कर लेना है अपनी नोटबुक में जब आप इसके नोट्स बना रहे हो अपने पास कहीं।
नेक्स्ट है हमारा एडोलेसेंट स्टेज। एडोलेसेंट स्टेज जो है हमारी, ये कब से कब तक रहती है? ये रहती है हमारी थर्टीन से नाइनटीन तक, ठीक है। तेरह से उन्नीस साल के जितने भी बच्चे हैं वो एडोलेसेंट स्टेज के अंदर आ जाते हैं। इसको हम ट्रांजिशनल पीरियड भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर बच्चों के अंदर बहुत सारे चेंजेस आ रहे होते हैं। यहाँ पर ना तो वो चाइल्डहुड में रहते हैं ना ही वो अडल्टहुड में रहते हैं, वो एक तरह से ट्रांजिशनल पीरियड में रहते हैं। उनको समझ नहीं आ रहा होता, ना तो वो बड़े होते हैं ना ही वो छोटे होते हैं, ठीक है। तो इस स्टेज को स्टैनले हॉल ने क्या कहा था? Adolescence is a stage of stress and storm, यानी कि तनाव और तूफान की स्थिति। इसको किसने कहा है? स्टैनले हॉल ने। इनकी बुक थी एडोलेसेंस, इनकी एक बुक है एडोलेसेंस, उसमें इन्होंने कहा था, ठीक है। किसने कहा था? स्टैनले हॉल ने, ठीक है। स्टैनले हॉल ने क्या कहा है? Stage of stress and storm, यानी कि तनाव और तूफान की अवस्था या एज, ठीक है। तो इनकी बुक का नाम क्या था? एडोलेसेंस था। यहाँ पर बच्चे क्या सीखते हैं? यहाँ पर बच्चे एक तरह से जो है हीरो वर्शिप करते हैं। जैसे कि किसी को उन्होंने देखा, उसको अपना रोल मॉडल मानना शुरू कर देते हैं, उनकी तरह ही वो चीज़ें करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पेयर ग्रुप का पड़ता है, यानी कि अपने फ्रेंड सर्कल का यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट बच्चों पर पड़ता है। इस स्टेज में अगर किसी को एक तरह से मैच्योरिटी आ गई तो वो लाइफ में बहुत अच्छा जो है इंसान बनेगा। अगर कई बार क्या हो जाता है कि उसकी कोई बैड कंपनी हो गई तो यहाँ से बच्चों के जो है एक तरह से हम कहते हैं कि बच्चे बर्बाद हो गए, तो उसका एक मेन कॉज ये भी रहता है क्योंकि इस टाइम पे उन्हें समझ नहीं होती है कि क्या सही है क्या गलत है, तो फ्रेंड सर्कल जैसा होगा वैसे ही बच्चे यहाँ पर बन जाते हैं। आई थिंक आपको पूरी स्टेजेस समझ आ गई होगी। इन स्टेजेस को आपने एक बार अच्छे से दोबारा से खुद से भी अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि इन स्टेजेस से मोस्टली जो है क्वेश्चन बन जाता है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे principle of growth and development. अब कुछ एक इसके सिद्धांत भी होते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के, अब हम उसकी बात करेंगे। तो फर्स्ट है कंटिन्यूटी। सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी का मतलब क्या है कि ये लगातार बढ़ती रहती है, चलती रहती है। हमने बात की थी कि ये कहाँ से कहाँ जाती है, डिपेंडेंसी टू ऑटोनॉमी जाती है, बर्थ टू हमारी डेथ तक जो है ग्रोथ होती रहती है या डेवलपमेंट होती रहती है, तो उसको ही हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी कहते हैं। सेकंड है आपका rate of growth and development is not uniform. अब जो रेट है वो यूनिफॉर्म नहीं है, यहाँ पर ये कहा गया है। अब यहाँ पर क्या होगा, रेट की यहाँ पर हम बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि क्या होता है, देखो सबसे पहले बच्चा जब छोटा होता है, अर्ली ईयर्स में होता है, तो वो फास्टली चीज़ों को सीखता है, है ना, सीखता है। जैसे लैंग्वेज डेवलपमेंट उसके अंदर बहुत जल्दी जल्दी होगी, ठीक है। उसके बाद थोड़े टाइम तक उनकी जो ग्रोथ है वो थोड़ी रुकेगी, फिर उसके बाद थोड़ी और बढ़ेगी। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि कंटिन्यूटी नहीं यहाँ पर मेंटेन कर रहा है, एक यूनिफॉर्मिटी नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पर क्या है, थोड़े थोड़े जो है उसके बीच थोड़ा ये गैप ले रहा है, ठीक है, मेंटेन करता है, थोड़ा लॉन्ग टाइम लगता है कई बार, कई बार एकदम फास्ट स्पीड ले लेता है और कई बार स्लो फॉर्म में यहाँ पर जो है बच्चों की जो ग्रोथ है वो होती है, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न। अगर हम बात करें यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न की, तो पैटर्न का मतलब क्या है यहाँ पर? पैटर्न का मतलब है यहाँ पर जैसे जो बच्चा है वो क्या है, अब एक बच्चा है उसके अंदर जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो कैसे होगी, सीक्वेंस वाइज होगी, है ना। ऐसे तो होगा नहीं कि भाई पहले किसी बच्चे ने सीख लिया, कुछ बोलना सीख लिया, उसके बाद उसने बोलना बंद कर दिया, या किसी बच्चे ने पहले सीधा दौड़ना सीख लिया और बाद में उसने क्रॉल करना सीख लिया, तो इस तरह से तो होगा नहीं। तो यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न यहाँ पर होती है, ठीक है। इंडिविजुअल डिफरेंस भी यहाँ पर ध्यान में रखना होता है, जैसे कि motor development and language development in all children seem to flow और डेफिनेट सीक्वेंस। तो इसमें क्या है, इसका मतलब भी वही है कि जो बच्चे हैं वो क्या करेंगे, एक जैसे अगर उनको हम बात करें मोटर डेवलपमेंट की, तो बस हर बच्चा पहले क्रॉलिंग करना ही सीखता है, फिर उसके बाद वो धीरे धीरे खड़ा होना सीखता है, फिर चलना सीखता है। तो ये क्या है, यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है आपका, इसमें से डायरेक्ट प्रिंसिपल में से बन जा बन जाता है आपका, जैसे rate of growth and development is not uniform, ये वाला क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कई बार, ठीक है। ये क्या है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, डिसकंटिन्यूटी शो करता है ना बच्चा, पहले कई बार वो उसका एकदम से ग्रोथ होती है, जैसे छोटे बच्चे भी आपने देखे होंगे आपके घर में या अपने आसपास में, तो वो क्या करेंगे, फर्स्ट के दो तीन साल में वो इतना जल्दी हाइट ले लेता है, एकदम ग्रोथ ले लेता है, एकदम चीज़ें सीखता है, उसके बाद थोड़ा रुक जाता है, फिर मेच्योरिटी के टाइम पर थोड़ा और ज़्यादा जब उनको प्यूबर्टी या इस स्टेज में जब होता है तो एकदम से और उसके ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाता है, फिर रुक जाता है। तो इस तरह को ही हम क्या कहते हैं, growth and development is not uniform. And uniformity of pattern, pattern क्या है, पैटर्न तो वही होगा ना कि पहले बच्चा चलना सीख या स्क्रॉल करना, यानी कि स्क्रॉल करना सीखेगा, फिर उसके बाद चलना सीखेगा और उसके बाद ही वो दौड़ना सीखेगा। ऐसा तो होगा नहीं कि वो पहले ही दौड़ना स्टार्ट कर देगा। तो इसी तरह से क्या होती है, इनके एक पैटर्न होता है, ठीक है। Development proceed for general to specific response, तो ये क्वेश्चंस तो आपने पीजीटी कमीशन में भी मोस्टली देखा होगा, तो वहाँ पर स्पेसिफिक पहले कर देते थे और जनरल बाद में। तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ से इस तरह से पूछ ली जाती है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, जनरल टू स्पेसिफिक जाते हैं। जनरल का मतलब क्या होगा, पहले वो बड़ी चीज़ सीखेंगे फिर छोटी चीज़ पे आते हैं। जैसे कि पहले जो बच्चा होगा, अब देखो वो कुछ भी रिस्पॉन्स देगा तो पूरी बॉडी को हिलाएगा। अगर उसने रोना भी होता है छोटे बच्चे ने, वो कैसे रोता है, अपनी बाजू हाथ पूरी टांगे हिला हिला के रोएगा। फिर धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे उसकी जो स्पेसिफिक रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाता है। तो धीरे धीरे जैसे जैसे वो बड़ा होता है वैसे वैसे क्या होता है कि वो अब सिर्फ और सिर्फ अपनी आईज़ का ही यूज़ करता है, है ना। जैसे अगर रोएगा भी तो उसकी आंखों से जैसे आंसू आएंगे और वो हाथ का यूज़ करेगा आंखों आंखों से आंसू पोंछने के लिए। वो पहले की तरह नहीं करेगा कि पूरी बॉडी को हिला के रोएगा या, है ना, इस तरह से छोटे बच्चे जो करते हैं, आपने देखा होगा अपने आसपास कहीं पे भी बच्चों में ये चीज़ होती है। फिर है प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन।
जब भी हम प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन की बात करते हैं तो इंटीग्रेशन के अंदर क्या होता है हमारा कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को हम एक साथ लेकर चलते हैं। जैसे कि हमारे जो वेरियस डायमेंशन है वो भी साथ साथ में डेवलप हो रहे होते हैं। ऐसा तो नहीं होगा कि मान लो हम फिजिकली डेवलप हो रहे हैं और इमोशनली हम डेवलप नहीं हो रहे हैं, तो ये साथ में सारी चीज़ें चलती है, ठीक है। जैसे कि हम एक तरह से अगर हमारी बॉडी बढ़ रही है, हमारा ब्रेन बढ़ रहा है, हमारा इंटेलिजेंस बढ़ रहा है, तो वैसे वैसे ही हमारी जो मैचुरेशन है या हमारी जो पर्सनैलिटी है, ये सारी चीज़ें भी क्या होगी, इंक्रीज़ होती जाती है। फिर है principle of inter relation. Inter relation का मतलब ही क्या हो गया कि ये सारी चीज़ें जो है आपस में जुड़ी हुई है। कग्निशन जो है वो इमोशन से जुड़ा है, इमोशन कग्निशन से जुड़ा है, साइकोमोटर भी हमारे कग्निशन से जुड़ा है। अगर हमारा ब्रेन ही प्रॉपर फंक्शन नहीं करेगा, प्रॉपर कमांड नहीं देगा हमारी बॉडी को, तो हमारी बॉडी प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएगी। तो उसको प्रॉपरली वर्क करने के लिए एक तरह से इंटर रिलेशन बनाना पड़ेगा, ठीक है। फिर है डेवलपमेंट इज़ प्रिडिक्टेबल. सेवन्थ जो यहाँ पर है डेवलपमेंट इज़ प्रिडिक्टेबल. प्रिडिक्टेबल का मतलब क्या होता है कि पहले से पता होता है। अब कि अगर हम लोगों को पता है कि कोई बच्चा जो है इस एज में किस तरह से बिहेव कर रहा है ना, या उसका हमने किसी तरह का उसका आईक्यू चेक करना है, तो हम उसके सामने कुछ एक सिचुएशन या कुछ एक क्वेश्चन पुट करते हैं, तो वो अगर उसका एकदम मैच्योरिटी के साथ आंसर करता है तो हम बता सकते हैं कि फ्यूचर में जाकर बहुत अच्छा करेगा या इसका जो मेंटल लेवल है वो बहुत अच्छा है, तो हम उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं, है ना। कोई बच्चा होगा, जैसे हम बोल भी देते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, कोई हाइट बड़ी लंबी हाइट ले रहा है तो हम उसको क्या बोल देते हैं मोस्टली कि ये तो फौज में जाएगा या ये पुलिस में जाएगा। तो ये क्या है, हाइट के बेसिस पर हम उसको बता देते हैं, एक तरह से हम प्रिडिक्शन कर देते हैं, थोड़ा बता देते हैं। या कोई बहुत ही अच्छा स्पोर्ट्समैन होगा, कोई छोटा बच्चा बहुत ही अच्छा खेलने में होगा या डांस करने में बहुत अच्छा होगा, तो हम क्या कहेंगे कि बड़ा होकर एक आर्टिस्ट बन सकता है, डांसर बन सकता है, है ना। ये सारी चीज़ें हम पहले ही प्रिडिक्ट कर देते हैं। Principle of developmental developmental direction, तो डायरेक्शन की बात यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है, इस पर भी आपने ध्यान देना है। डायरेक्शन की बात, तो दो तरह के डायरेक्शन की बात करते हैं। सबसे पहले आपको पता होगा एक होती है आपका सिफेलिक कॉडल, ठीक है, सिफेलिक कॉडल डेवलपमेंट। तो ये कौन सी होगी आपकी सिफेलिक कॉडल डेवलपमेंट? इसका मतलब होता है आपका कि जब आपकी जो ग्रोथ है वो हेड से लेके, मान लो ये आपका हेड है, हेड से फुट की तरफ जाएगी, इस तरह की जो ग्रोथ होती है वो आपकी सिफेलिक कॉडल होती है। सिफेलिक का मतलब होता है सिर, ठीक है, हेड, हेड को ही हम जो साइंस की टर्म है उसको सिफेलिक बोलते हैं। तो सिफेलिक कॉडल का मतलब क्या होगा, जब डायरेक्शन कहाँ से लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में होगी, यानी कि इस तरह से होगी, हेड से फुट की तरफ होगी, ठीक है। तो बच्चा सबसे पहले कंट्रोल कहाँ करना सीखता है, अपने सिर का, उसके बाद बाद में धीरे धीरे अपनी बाजुओं पे कंट्रोल करता है, फिर अपनी लेग पे कंट्रोल करता है, उसके बाद वो खड़ा होता है, ठीक है। ऐसा तो नहीं होता है कि भाई चलो बच्चों का सिर लुढ़क रहा है और वो खड़ा हो गया, तो ये क्या है, रॉन्ग है। तो इस तरह से सिफेलिक कॉडल में क्या होगा कि बच्चे पहले अपने दिमाग को एक तरह से मैनेज करना सीखते हैं, फिर बाजू होगी, फिर उसकी टांगें होगी, फिर जाकर वो खड़ा होना सीखता है। फिर है आपका सेकंड यहाँ पर जो आपका आता है डायरेक्शन में, वो है आपका प्रॉक्सिमो डिस्टल, ठीक है। क्या है आपका सेकंड, प्रॉक्सिमो डिस्टल, ठीक है, डिस्टल, प्रॉक्सिमो डिस्टल। प्रॉक्सिमो डिस्टल का मतलब क्या होता है, सिंपल टर्म में इसको समझना है। ये सेंटर है, सेंटर से जब आउटर मोस्ट यानी कि बाहर की तरफ को ग्रोथ होगी तो उसको ही हम क्या कहते हैं, उसको ही हम प्रॉक्सिमो डिस्टल कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, जो भी बच्चा होता है सबसे पहले कंट्रोल कहाँ लाएगा, अपनी बाजू में। मान लो ये उसकी बाजू है, जैसे ये बच्चा है ये उसकी बाजू है, ठीक है। सबसे पहले वो कंट्रोल कहाँ सीखेगा, अपनी बाजू में कंट्रोल करना सीखेगा, यानी कि मसल्स को मैनेज करना अपनी सीखेगा। फिर धीरे धीरे वो क्या करेगा, उसके बाद वो अपने हैंड पे, हैंड यानी कि पूरा जो उसका हाथ है उस पर कंट्रोल करना सीखेगा, और लास्ट में वो क्या करेगा, फिंगर पे जो कंट्रोल करना सीखेगा, ठीक है। तो इसके, ये किसके अंदर आता है, ये आता है आपका cephalic caudal development, sorry proximo distal के अंदर, ठीक है। सिफेलिक का मतलब तो हेड हो गया, सिफेलिक का सिर से पैर तक की, पहले जो है सिर का, सिर को कंट्रोल करेगा, फिर अपने पैरों को कंट्रोल करेगा। बट जब हम बात करेंगे किसकी, प्रॉक्सिमो डिस्टल, प्रॉक्सिमो का मतलब होता है सेंटर से आउटर साइड की तरफ, पेरिफेरल की तरफ, यानी कि बाहर की तरफ। तो उसको हम क्या कहेंगे कि यहाँ पर फिंगर्स पे जो बच्चा है लास्ट में अपने कंट्रोल सीखता है, पहले वो अपनी बाजू पे कंट्रोल सीखेगा, फिर हाथ पे और फिर फिंगर्स पे। तो आई थिंक आपको पूरा यहाँ तक समझ आ गया होगा। एंड उसके बाद है हमारा development is spiral not linear. तो जो डेवलपमेंट होती है वो स्पाइरल होती है। स्पाइरल का मतलब क्या हो गया आपका, स्पाइरल का मतलब इस तरह की ग्रोथ होगी आपकी। मान लो ये आपकी ग्रोथ है तो आपकी ग्रोथ इस तरह से हो रही है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपकी स्पाइरल ग्रोथ होगी। लीनियर का मतलब एकदम सीधी, तो लीनियर होगी तो आपकी हाइट पता नहीं कितनी लंबी हो जाएगी, फिर तो हाइट ही जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, पेट भी नहीं बढ़ेगा, है ना, इधर उधर के जो ऑर्गन है वो भी नहीं बढ़ेंगे, सीधा आप जो है लीनियर मोशन में जाएंगे। तो जो हमारी डेवलपमेंट होती है वो हमेशा स्पाइरल होती है, ठीक है। स्पाइरल की वजह से क्या होता है कि जो हमारी हाइट है वो प्रॉपर रहती है और जो हमारा बॉडी है उसको भी बैलेंस ये करता है, ठीक है। इसलिए इसको स्पाइरल डेवलपमेंट हम कहते हैं, अपनी डेवलपमेंट को, जो भी ह्यूमन बींग्स की डेवलपमेंट होती है। फिर है लास्ट आपका growth and development is a joint product of both heredity and environment. तो जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो किस पे डिपेंड करती है, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट पे। हेरिडिटी क्या होगी, जो हमारे पेरेंट्स से हम तक आती है, जैसे कि हमारी आई कलर हो गया, हमारा फेस कलर हो गया, हमारे हेयर हो गए, हमारी हाइट हो गई, ये सारी चीज़ें हमें हमारे पेरेंट्स से मिलती है। एंड एनवायरनमेंट क्या हो गया आपका, एनवायरनमेंट की जो आपकी सोसाइटी से आपको मिलता है, जैसे कि मॉरल वैल्यू मिल गई, लैंग्वेज मिल गई, इसके साथ साथ क्या हो गया आपका सोशल डेवलपमेंट हो गया, आप कैसे सोसाइटी में इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो एक होल पर्सनैलिटी जो आपकी बनती है, पूरा का पूरा जो आपका फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल जो भी आपके अंदर चेंजेस आ रहे हैं या आपके अंदर जो भी डिजायरेबल चेंज आ रहे हैं वो सारे किसका प्रोडक्ट होते हैं, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट का, ठीक है। आई थिंक ये पूरा आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। एंड लास्ट हम बात करेंगे aspects of growth and development. अब एस्पेक्ट्स यानी कि एरिया, एरिया कहाँ कहाँ है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का। फर्स्ट है फिजिकल डेवलपमेंट। फिजिकल डेवलपमेंट में क्या आएगा, फिजिकल डेवलपमेंट में हमारा रहता है जैसे कि हमारी हाइट हो गई है ना, हमारी जो इंटरनल या एक्सटर्नल ऑर्गन हो गए वो कैसे डेवलप हो रहे हैं, सारी चीज़ें आ जाती है। इंटरनल ऑर्गन क्या हो गया, हमारे हार्ट हो गया, अब छोटे होंगे तो छोटा हार्ट होगा, बड़े होंगे तो थोड़ा बड़ा होगा, लंग्स हो गई है ना हमारी, ये सारी चीज़ें क्या हो जाती है हमारी इंटरनल ऑर्गन। और एक्सटर्नल ऑर्गन क्या हो गया, जैसे नाक हो गई हमारी जो बाहर दिख रहे हैं, कान हो गए, तो ये थोड़े थोड़े टाइम बाद जो है जैसे जैसे आप बड़े होते जाएंगे वैसे वैसे इनका साइज़ भी इंक्रीज़ हो जाएगा। जब छोटे थे तो छोटा था, जब बड़े हो गए तो बड़ा हो गया। फिर है इंटेलेक्चुअल और mental development. Intellectual and mental development के अंदर क्या आता है, आपके अंदर की जो रीजनिंग है ना, इमेजिनेशन है, कंसंट्रेशन है, क्रिएटिविटी है या परसेप्शन है आपका किसी चीज़ को लेके, एसोसिएशन है, डिस्क्रिमिनेशन है या जनरलाइजेशन है, ये सारी जितनी भी आपकी दिमाग से रिलेटेड चीज़ें हैं वो क्या हो जाती है आपकी इंटेलेक्चुअल एंड मेंटल डेवलपमेंट में आ जाती है। जैसे जैसे आप बड़े होंगे वैसे वैसे आप तर्क देना सीखते हैं। अब छोटा बच्चा होगा तो उसको क्या है, उसको कई बार क्या होती है, एक दिक्कत होती है कि वो कई बार क्या करते हैं, जो हमारे मान लो उनकी कोई टॉय है तो उस टॉय को वो क्या सोचता है कि जैसे मैं भाई एक मैं मेरे से मम्मी प्यार करते हैं, मैं भी अपनी डॉल से वैसे ही करूँगी, वो उसको खाना खिलाना स्टार्ट कर देता है, उसको पता नहीं चलता है कि सजीव है कि निर्जीव है ना, लिविंग है या नॉन लिविंग है। तो वो क्या है, वो एक तरह से उसका क्या है, उस टाइम पे उसका मेंटल लेवल उतना है। बट जैसे जैसे वो बड़ा होता है या बड़ी होती है उस टाइम पर उसको क्या समझ आती है कि एक लिविंग चीज़ अलग होती है और नॉन लिविंग चीज़ अलग होती है, ठीक है। फिर है इमोशनल डेवलपमेंट। इमोशनल डेवलपमेंट में क्या होता है, इमोशनली मोस्टली हम जो भी हमारे पॉइंट बिहेवियर होता है या कोई भी हमारा एक तरह से हमें जब भी किसी सिचुएशन पे किस तरह का रिएक्ट करना है वो सारी चीज़ इसके अंदर आ जाती है। अब छोटा बच्चा है फॉर एग्जांपल, जब वो छोटा होता है तो उसको कई बार क्या होता है, जैसे मदर से दूर कर दिया तो वो रोने लग जाता है, बट जैसे जैसे वो बड़ा होता है स्कूल छोड़ते हैं फिर उसके बाद वो रोना स्टार्ट करता है, बट धीरे धीरे उसको पता है कि मुझे इस टाइम तक यहाँ पर रहना है और अपने इमोशन को कंट्रोल में रखना है। फिर है moral and character development. Moral and character development क्या होता है, जहाँ पर हम एथिक्स की बात करते हैं, है ना, कि हमारी सोसाइटी के लिए क्या सही है क्या गलत है, इस चीज़ की जब हम बात करते हैं तो छोटे बच्चों को कोई भी चीज़ों का पता नहीं होता है कि मॉरलिटी क्या होती है, क्या सही होता है क्या गलत होता है, ठीक है। तो इसलिए जैसे जैसे बड़े बच्चे बड़े होते हैं वैसे वैसे वो अपने प्रिंसिपल्स बनाते हैं कि हमने लाइफ में कैसे रहना है, हम हम हमारे क्या वैल्यूज़ है, हमें किस चीज़ को फॉलो करना है। तो ये सारी चीज़ें भी डेवलपमेंट के साथ ही बच्चा सीखता है या ग्रोथ के साथ ही सीखता है। फिर है सोशल डेवलपमेंट। सोशल डेवलपमेंट में भी क्या होता है, अब देखो, सबसे पहले बच्चा कैसे होता है, हम हमेशा बात करते हैं कि जो बच्चा, छोटा बच्चा होता है वो सेल्फ सेंट्रिक होता है या सेल्फिश होता है, है ना, या एंटी सोशल होता है। एंटी सोशल तो हम उसको नहीं बोलेंगे, यानी कि सोशली उतना वेलबींग नहीं होगा, उसको नहीं पता है सोसाइटी में कैसे रहना है, कैसे बिहेव करना है, जो ये रूल्स बने हैं ये क्यों बने हैं ना, इनको हमने फॉलो भी करना होता है। एडजस्टमेंट वो कुछ नहीं जानता है, उसको कोई मतलब नहीं होता है दुनिया से। पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है वैसे वैसे उसको एक एडजस्टमेंट का कंसेप्ट समझ आता है, उसके जो सोसाइटी के रूल्स है वो समझ में आते हैं, उसके रूल्स के पीछे का जो एक रीजनिंग होती है उसका उसके बारे में पता चलता है कि ये रूल जो है क्यों बनाए गए हैं ना। फिर है लैंग्वेज डेवलपमेंट। लैंग्वेज डेवलपमेंट के भी अंदर जो हमारी कम्युनिकेशन स्किल हो गई है ना, कि हम कितने इफेक्टिव तरीके से जो लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, कैसे हम अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं, कैसे हम अपनी बात से दूसरों को एग्री करवाते हैं ना। ऐसा नहीं होना चाहिए ना, जैसे छोटे बच्चे हैं तो एक बार बोल दिया, चलो मम्मी पापा ने डांट दिया तो चुप हो गया। अब जब आप बड़े हो जाएंगे, आपको वही सिचुएशन है, आपको कोई बात अपनी समझानी है, अपने पेरेंट्स को ही भी अगर आपने समझानी है, तब भी आप क्या करोगे, लैंग्वेज का यूज़ करोगे। तो आपके पास एक तर्क होता है, एक लॉजिक होता है हर चीज़ को एक्सप्लेन करने का, ठीक है ना। I think आपको पूरा ये जो कंसेप्ट है वो समझ आ गया होगा। अगर इसके साथ कोई थोड़ी बहुत आपको इस टॉपिक में कमी रहती है तो आप मुझे बता सकते हैं कि मुझे थोड़ा इम्प्रूव करना है इसमें ये चीज़। इसके साथ साथ मैं आपके लिए एक काम देती हूँ, तो सबने मुझे जो भी वीडियोस देखेगा उसके लिए ये काम है कि पूरा टॉपिक पढ़ने के बाद आपने मुझे बताना है कि इसकी एजुकेशनल इम्प्लीकेशन क्या हो सकती है, principle of growth and development क्या ज़रूरत होगी इसकी, है ना, क्यों, कैसे हम इसको एजुकेशन में इम्प्लीकेट कर सकते हैं, या एक टीचर होने के नाते इससे हमें क्या-क्या पता चलता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने मुझे बताना है। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.